So hello friends, welcome back again with a fresh new video. आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि आप छह महीने में अपना height को कैसे बढ़ा सकते हो। बहुत लोगों को अपना height को सात दिनों में, दस दिनों में, पंद्रह दिनों में, एक महीना में height को बढ़ाना होता है, जो बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। अभी आपका उम्र कितना होगा? सत्रह साल, अठारह साल, पच्चीस साल, ठीक है। तो अगर आपने पच्चीस सालों में अपना height को नहीं बढ़ाया है तो आप सात दिनों में या एक महीने में अपना height को कैसे बढ़ा सकते हो? This is a natural process and इसके लिए आपको टाइम देना पड़ेगा। वही अपना height को मैक्सिमम जेनेटिक पोटेंशियल तक पहुंचा सकता है जो अपना हेल्थ का ख्याल रखता है। जिन्होंने भी अपना हेल्थ का ख्याल इतना दिनों तक नहीं रखा था, बाहर का खाना खाता था, सही टाइम पे सोता नहीं था, मास्टरबेशन करता था, दिमाग में स्ट्रेस लेके बैठा हुआ था, गर्लफ्रेंड के चक्कर में पड़ा हुआ था, तो उनका height इसी कारण से नहीं बढ़ा, because उसने अपना बॉडी के ऊपर फोकस नहीं किया है। जो बंदा हमेशा अपना हेल्थ का ख्याल रखेगा, अपना बॉडी को टॉप नॉच फिटनेस में रखेगा, उसी का height मैक्सिमम जेनेटिक पोटेंशियल तक पहुंचता है। बहुत लोगों को पता नहीं है कि मैक्सिमम जेनेटिक पोटेंशियल क्या होता है। अगर आपका height पाँच फीट पाँच है, पाँच फीट दो है, तो आप यहां से आठ से दस इंचेस या उससे भी ज़्यादा ऐड कर दो, इतना आप अपना height को बढ़ा सकते हो। अगर आपका पापा का height पाँच फीट पाँच इंच है, पाँच फीट छः इंच है, तो आप कम से कम आठ से दस इंच एक्स्ट्रा ऐड कर दो, आपका पापा का height उतना होना चाहिए था। एंड उन्होंने अपना हेल्थ के ऊपर उतना ख्याल नहीं रखा होगा, that is five hundred percent sure. And उसी के कारण आपका पापा का height भी कम है, आपका मम्मी का height कम है। तो आप अपना height को पहुंचा सकते हो। इतना दिनों तक आपने अपना टाइम को वेस्ट किया है। अगर आप अपना टाइम को वेस्ट नहीं करते एंड अपने आप को सही डायरेक्शन में रखते तो मे बी आज आपका height सिक्स फीट से ऊपर होता। एंड आज आप इसलिए रो रहे हैं because आपका फिटनेस सही नहीं है, आपका हेल्थ सही नहीं है। तो आज मैं आप सभी को आठ से दस माइंड ब्लोइंग टिप्स देने वाला हूं। हर एक टिप्स इंपॉर्टेंट है, जितना भी टिप्स मैं बताऊंगा सबके बीच रिलेशन है। अगर आप एक भी टिप्स को फॉलो नहीं करेंगे आपका height नहीं बढ़ेगा। अगर मैं आपको आठ टिप्स बता रहा हूं एंड आप साथ ही फॉलो कर रहे हैं तो फिर भी आपका height नहीं बढ़ेगा। आपको आठ का आठ या दस का दस को फॉलो करना है तब जाके बढ़ेगा। तो काइंडली वीडियो को एंड तक देखना एंड बहुत मज़ा आने वाला है। एंड जिनको भी height बढ़ाने के लिए मेरे से ऑनलाइन ट्रेनिंग लेना है, मैं प्रोवाइड करता हूं online training for height growth. मैं इस ट्रेनिंग में आप सभी को diet plan, workout plan provide करूंगा। साथ ही साथ मैं आप सभी को वीकली गाइडेंस दूंगा कि आप इस हिसाब से चलो। मैं आपको हर वीक में चेक करता हूं, एवरी वीक कि आप क्या कर रहे हैं, आपका प्रोग्रेस क्या है, उसी के हिसाब से मैं आपको फर्दर डिसीजन देता हूं कि नेक्स्ट आपको क्या करना है। देखो, हर किसी का स्ट्रेंथ अलग है, आपका स्ट्रेंथ अलग है, बॉडी का क्या कंडीशन है, तो हर चीज़ मेरे को देखना पड़ता है, उसी के हिसाब से मैं आपको फर्दर प्लान्स बताता हूँ। किसी का बॉडी का स्ट्रेंथ अच्छा है, किसी का नहीं, किसी का कुछ बीमारी है, किसी का बॉडी में फैट ज़्यादा है, तो बहुत सारा रीजन्स रहता है एंड उसी के हिसाब से आपको ट्रेनिंग दिया जाता है। आप अभी कहेंगे कि सर आप मुझे एक डाइट प्लान दे दो, वर्कआउट प्लान दे दो। यार हर किसी का डाइट प्लान वर्कआउट प्लान अलग होता है। मैं सपोज आपको एक वर्कआउट प्लान दे रहा हूँ, ठीक है, तो मे बी आप उसको कर नहीं पाएंगे, मे बी आपका स्ट्रेंथ उससे ज़्यादा है या उससे कम है, आपका बॉडी में क्या प्रॉब्लम है उसको जानना बहुत इंपॉर्टेंट है, तभी जाके मैं आपको नेक्स्ट चीज़ बता पाऊंगा। मैं आपको डाइट प्लान वर्कआउट प्लान में क्या बताता हूँ कि आप ये ये खाना खाइए, ठीक है, आपको कितना क्वांटिटी में खाना है वो आपका बॉडी को देख के पता चलेगा। सपोज आप बहुत मोटे हो, ठीक है, एंड मैं आपको बता दूंगा कि आप दस रोटी खाओ तो फिर आप और मोटे हो जाओगे। आप बहुत पतले हो एंड अगर मैं आपको कहूँगा कि आप एक रोटी खाओ तो आप और पतले हो जाएंगे। तो आपका बॉडी देख के, आपका बॉडी देख के डाइट प्लान सेट होता है। मैं बस आपको ये कह सकता हूँ कि आप ये ये फूड्स खाओ, लेकिन किस फूड का कितना क्वांटिटी खाना, कितना खाना है, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर मैं आपको कहता हूं कि आप रोज अंडा खाओ, किसी को दो अंडा खाना पड़ेगा, किसी को चार अंडा खाना पड़ेगा एंड किसी को दस अंडा खाना पड़ेगा। कोई चिकन खा सकता है, कोई नहीं खा सकता है, तो उसके हिसाब से होता है, ठीक है। तो आपको समझना जरूरी है। एंड ट्रेनिंग का चार्जेस बहुत ही लो है, आप इजीली अफोर्ड कर सकते हो। एंड उसके लिए आप मेरा मेल आईडी पे कांटेक्ट करें। मेल आईडी पे अगर आपको कांटेक्ट करना नहीं आता है, आप यूट्यूब से सीख लो, आप यूट्यूब पे इस चीज़ को सर्च करो, how to message on mail ID, आपको पता चल जाएगा। सो, सबसे पहले आप मेल आईडी पे कांटेक्ट करें, उसके बाद ट्रेनिंग कैसे ज्वाइन करना मैं वहाँ पे आपको बता दूंगा, ठीक है। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं, काइंडली एंड तक जरूर देखना। सो नंबर वन टिप्स क्या है height बढ़ाने के लिए? सबसे इंपॉर्टेंट हार्मोन होता है ह्यूमन growth hormone. अगर ये हार्मोन आपका बॉडी में सही लेवल पे है, आपका height जरूर बढ़ेगा। एंड इस हार्मोन को बढ़ाने के लिए बहुत सारा स्टेप्स होता है, ठीक है, जैसे कि डेली सनलाइट लेना, बिकॉज उससे विटामिन डी मिलता है, हाई प्रोटीन डाइट, क्या एक्सरसाइज करते हो आप, कितना बैठे रहते हो, कितना मोबाइल यूज करते हो, कितना पढ़ाई करते हो, दिमाग में कितना स्ट्रेस है, कितना सोते हो, बहुत चीज़ मैटर करता है। तो सबसे पहले आपको अपना एच जी एच लेवल को बढ़ाना है एंड इसको बढ़ाने के लिए सबसे पहले आपको अपना लाइफस्टाइल को सही करना पड़ेगा। एंड 99.9% बच्चों का बॉडी में एच जी एच का लेवल कम रहता है। एंड अगर आप अपना एच जी एच लेवल को बढ़ाते हो, आपको बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा फायदा होगा height बढ़ाने में। नेक्स्ट टिप क्या है, अगर आप एक स्किनी हो, बहुत ज़्यादा पतले दुबले हो, तो आपको अपना फ्रेम में, अपना ढांचा में मसल्स पुट ऑन करना है, मसल बढ़ाना है। मसल बढ़ाने के लिए आपको हाथी जैसा खाना पड़ेगा, राक्षस जैसे। आपको अपना बॉडी में बहुत ज़्यादा प्रोटीन देना पड़ेगा, हर एक मील में आपको प्रोटीन खाना पड़ेगा, तब जाके आपका बॉडी में मसल बढ़ेगा। मसल बढ़ाने का ये फ़ायदा कि आप बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होते हो एंड मसल बिल्डिंग जब आप करते हो तो आपका हेल्थ सुधरता है, बिकॉज आपका बॉडी मसल्स तभी बिल्ड करेगा जब आप उसके लिए अच्छा डाइट लेते हो, अच्छा रेस्ट लेते हो एंड आपका बॉडी में हार्मोन्स का लेवल अच्छा है। तो उसके लिए सबसे अच्छा है आप मसल बिल्डिंग करो, आपका strength, stamina and muscle building करने के लिए आपको वेट ट्रेनिंग करना जरूरी है। तो जब आप वेट ट्रेनिंग करते हो आपका मसल्स बिल्ड होता है, लेकिन उसके साथ साथ आपका बॉडी में बहुत सारे बेनिफिट्स होता है। एंड अगर आप मोटे हो, आपका बॉडी में चर्बी बहुत ज़्यादा है, आपका मेन गोल ये होना चाहिए कि मैं सबसे पहले अपना चर्बी को हटाऊंगा, बिकॉज जिनका बॉडी में फैट ज़्यादा रहता है उनको हार्मोनल इम्बैलेंस होता है, साथ ही साथ बॉडी में बहुत सारा प्रॉब्लम्स रहता है आपका बॉडी के अंदर एंड इसीलिए आपका height growth नहीं हो रहा है। तो आपको अपना फैट को लॉस करना है एंड साथ ही साथ आपको अपना मसल्स को बिल्ड करना है। आपको वेट लॉस पे ध्यान नहीं देना है, वेट लॉस अलग होता है एंड फैट लॉस अलग होता है। चर्बी को कम करना है एंड मसल्स बिल्डिंग करना है। जब आप भी मसल्स बिल्डिंग करेंगे तो आपका बॉडी एज ज़्यादा बनाएगा एंड साथ ही साथ आपका स्ट्रक्चर बहुत अच्छा होगा, आप स्ट्रांग हो जाओगे, ठीक है। तो दोनों को वेट ट्रेनिंग पे फोकस करना है, आपको एक अच्छा लीन बॉडी बनाना है एंड अगर आप मोटे हो आपको भी एक अच्छा लीन बॉडी बनाना है। उसके बाद नेक्स्ट टिप्स क्या है, आपको स्ट्रेंथ बिल्डिंग एक्सरसाइजेस पे फोकस करना है। Strength and muscle building exercises. For example अगर आप घर पे करते हो तो strength building, muscle building exercise क्या है घर पर, जैसे कि आपका पुशअप्स, स्क्वाट्स, लंजेस, पुलअप्स, ठीक है, माउंटेन क्लाइंबर्स, प्लैंक, तो आप ये सब एक्सरसाइज करें। तो आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, सपोज आज आप पुशअप्स लगा रहे हैं तो आप देखो कि आप कितना रेप्स लगा रहे हैं। हर एक वीक खुद को प्रोग्रेस करने का ट्राई करो। अगर आज आप 10 लगा रहे हो, नेक्स्ट वीक आपका 12 से 15 आना चाहिए, फिर 17, फिर 19। अगर आप प्रोग्रेस करते हो तभी जाके आपका हेल्थ अच्छा होगा। आज अगर आप 10 रेप्स लगा रहे हो एंड 2 महीने बाद भी अगर आप 10 ही रेप्स लगा रहे हैं, फिर क्या फायदा। तो आपको अपना सेट्स बढ़ाना है, अपना रेप्स बढ़ाना है। इस तरीके से जो आपका वर्कआउट रूटीन है वो चेंज होते रहेगा। अगर आज आप 10 रेप्स लगा रहे हैं, कल भी 10 ही रेप्स लगा रहे हैं, फिर तो आपका वर्कआउट सेम हो गया ना। आपको रेप्स को बढ़ाना है, सेट्स को बढ़ाना है, फिर कभी स्क्वाट्स पहले लगाओ, पुशअप्स बाद में लगाओ, कभी पुलअप्स पहले लगाओ, फिर कभी-कभी दोनों को मिक्स कर दो, दोनों को एक साथ लगाओ। 10 स्क्वाट लगा लिया, 10 पुशअप्स लगा दिया, 10 पुलअप्स लगा दिया। तो इस हिसाब से अपना बॉडी को ट्रिक्स करते रहो, ठीक है। ट्रिक देना बहुत इंपॉर्टेंट है, बॉडी को चमकाना बहुत इंपॉर्टेंट है, बेवकूफ़ बनाना बहुत इंपॉर्टेंट है देसी भाषा में। उसके बाद नेक्स्ट टिप्स क्या है, क्रिएटिन जरूर लेना है आपको वर्कआउट करने के बाद। क्रिएटिन बहुत ही सस्ता आता है, बहुत ही सस्ता आता है। आप वर्कआउट करने के बाद क्रिएटिन जरूर ले, इससे आपका स्ट्रेंथ बढ़ेगा। जब आपका स्ट्रेंथ बढ़ेगा आपको वर्कआउट करने में बहुत मज़ा आएगा। जब आप अच्छा वर्कआउट करेंगे तो आपका बॉडी मसल्स बनाएगा, एजेज बनाएगा, जो आपको height growth में हेल्प करेगा एंड आपका बोन डेंसिटी भी इंप्रूव होगा, ठीक है।
उसके बाद नेक्स्ट टिप्स क्या है, आपको विटामिन सी रिच फूड्स खाना है, ठीक है, जैसे कि ऑरेंज, फिर आपका लेमन, फिर आपका ग्रेप्स, जो भी विटामिन सी रिच फूड है उसको अपना डाइट में ज़रूर ऐड करें। फिर एलोवेरा आपका हो गया, आंवला हो गया, तो इस तरीके का फूड्स आपको अपना डाइट में ज़रूर ऐड करना है ताकि आपका इम्यूनिटी अच्छा हो, फ्री रेडिकल्स बाहर निकले, टॉक्सिक एलिमेंट्स बाहर निकले, कचरा बाहर निकलेगा, ऑटोमेटिक आपका बॉडी हेल्दी होते रहेगा। उसके बाद नेक्स्ट टिप्स क्या है, आपको मिल्क एंड एग्स जरूर कंज्यूम करना है फॉर कैल्शियम, एंड यही कैल्शियम है जो आपका बोन्स का ग्रोथ करता है, ठीक है। बोन्स ग्रोथ के लिए कैल्शियम का इंपॉर्टेंट रोल है। तो अगर आप मिल्क एंड एग्स कंज्यूम करते हैं, यहां से आपको कैल्शियम मिलेगा, साथ ही साथ different types of vitamins and minerals मिलेगा, साथ ही साथ आपका बॉडी को प्रोटीन भी मिलेगा जो ग्रोथ के लिए बहुत ज़्यादा ही रिस्पॉन्सिबल है। उसके बाद आपको डेली बीट रूट जूस पीना है। अगर आप बीट रूट जूस नहीं पी सकते हो तो फिर आप बीट रूट को एज अ सलाद यूज करो, ठीक है। एंड आपको डेली 10 डेट्स जरूर खाना है। खजूर, खजूर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। खजूर खाने का बहुत ज़्यादा ही फायदा है एंड इसीलिए मैं खुद डेली बीट रूट एंड खजूर अपना डाइट में जरूर ऐड करता हूं। उसके बाद नेक्स्ट टिप क्या है, आपको डेली 250 ग्राम चिकन ब्रेस्ट कंज्यूम करना है। चिकन ब्रेस्ट डेली 250 ग्राम। अगर आप वेजिटेरियन हो देन आप डेली 250 ग्राम पनीर जरूर यूज करिए। पनीर का क्वालिटी अच्छा होना चाहिए। बाहर का जो पनीर होता है यार उसमें मिलावट बहुत ज़्यादा रहता है, मुझे पता नहीं कि उसमें कितना प्रोटीन है, ठीक है। तो आपको अच्छा पनीर खाना है। अगर आप घर में बना सकते हो पनीर तो सबसे बेहतर है, बिकॉज ये सबसे प्योरेस्ट फॉर्म होता है। उसके बाद नेक्स्ट टिप क्या है, आपको डेली 6 टाइम खाना है इंस्टेड ऑफ 3। 3 टाइम खाते हो वो भी सही से नहीं खाते हो एंड उसमें भी आप हेल्दी नहीं खाते हो, तो 3 टाइम खाएंगे मतलब आपका बॉडी को न्यूट्रिशन कम मिलेगा। जब आप 6 टाइम डेली खाएंगे तो आपका बॉडी को ऑब्वियसली बात यह है कि 6 टाइम खाने से आपका बॉडी को ज़्यादा न्यूट्रिशन मिलेगा। जितना ज़्यादा आप न्यूट्रिशन देंगे बॉडी का ग्रोथ उतना ज़्यादा होगा। तो हर 3 घंटे में आपको खाना खाना है। खाना खाने का मतलब बिल्कुल भी ये नहीं कि आप बाहर का खाना खा रहे हो, मीठा चीज़ खा रहे हो। हेल्दी खाना खाना है, rich in protein, rich in protein and साथ ही साथ फल सब्जी बहुत ज़्यादा, ठीक है, एंड रोटी चावल आलू केला ये सब ड्राई फ्रूट्स, ये सब आपका मेन खाना होना चाहिए। खाना का मेन हिस्सा ये सब होना चाहिए। आलतू फालतू खाना बिल्कुल भी नहीं। अगर आप खाएंगे तो भूल जाओ आपका height बढ़ेगा एंड एच जी एच पूरा खत्म हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट टिप क्या है, आपको डेली रात 9 बजे सोना है एंड सुबह 5 बजे उठना है। इसका जो मैजिकल इफेक्ट है आपका डाइट एंड वर्कआउट के साथ वो नेक्स्ट लेवल है। आप ये सब फॉलो करो, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट दिखेगा, आपका बॉडी बहुत खूबसूरत होगा, लोग आपको नोटिस करना स्टार्ट करेंगे, हाथी जैसा ताकत आएगा, घोड़ा जैसा फुर्ती आएगा, मतलब चीता जैसा फुर्ती आएगा। तो ये सब करते रहो, ठीक है। एंड अगर आप एक स्टूडेंट हो ये आपको बहुत ज़्यादा फायदा करेगा, बिकॉज ये आपका ब्रेन डेवलपमेंट भी बहुत ज़्यादा करेगा एंड आप पढ़ाई पे फोकस कर पाएंगे एंड आपको कोई, कोई बीट नहीं कर सकता, ठीक है, बिकॉज आप अंदर से हेल्दी हो रहे हो। जब आपका बॉडी हेल्दी हो रहा है, आपका माइंड भी हेल्दी होगा। एंड जो लोग डेली वर्कआउट करते हैं, अच्छा डाइट लेते हैं, उनका माइंड और ज़्यादा हेल्दी होता है। अगर आप एक घंटा पढ़ेंगे तो आप छः घंटा का काम कर देंगे, बिकॉज आपका फोकस बहुत अच्छा रहेगा। एंड जब भी पढ़ना है ध्यान से पढ़ना है, ये मैं आपको एडिशनल टिप दे रहा हूँ। तो वीडियो कंटिन्यू करना चाहता हूँ, मिलता हूँ नेक्स्ट एक ज़बरदस्त वीडियो के साथ। Until please bye, take care, love you all.